H P J B T entrance test के लिए ये सीरीज़ चल रही है। हिंदी, इंग्लिश वगैरह हम डिस्कस करते हैं। आज हम जीके डिस्कस करेंगे और ये वो जीके है दोस्तों जो HPBOSE ने बार बार पूछा है, तो यहाँ से क्वेश्चंस रिपीट होने के भी चांसेस हैं। अगर आप क्वेश्चंस के ऊपर फोकस ना करके टॉपिक्स के ऊपर फोकस करोगे तब तो हर एक एग्ज़ाम के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाओगे। बाकी कोई भी आपका डाउट क्वेरी क्वेश्चन होगा तो एक बार व्हाट्सएप ज़रूर कर लेना nine eight one six four zero one seven six seven. तो हर एक क्वेश्चन को खुद अटैम्प्ट करना। What is apiculture? Apiculture में क्या चीज़ होती है दोस्तों? एपीकल्चर में हनी बी कल्चर हमें देखने को मिलता है और जहाँ पे पक्षी वगैरह होते हैं उसको एवियरी हम बोलते हैं। तो एपीकल्चर और एवियरी में काफ़ी पजल होते हैं स्टूडेंट्स, तो इसको ध्यान से देखिएगा। What is the cause of tides? अगर हिंदी में बात करूं, ज्वार भाटा हमें देखने को मिलता है तो उसके पीछे कारण क्या होता है? तो इसका जो कारण है gravitational force of moon and earth, यानी कि पृथ्वी और चंद्रमा के गुरुत्वीय खिंचाव के कारण जो है टाइड्स या फिर ज्वार भाटा हमें देखने को मिलता है। दोस्तों क्वेश्चन है, खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है, जिसको हम बेकिंग सोडा बोलते हैं। तो बेकिंग सोडा जो है उसका केमिकल जो फॉर्मूला है वो है N A H C O three. क्या आप में से कोई स्टूडेंट कमेंट करके बता सकता है केमिकल नेम इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? मैं केमिकल नेम की बात कर रहा हूँ क्योंकि फॉर्मूला मैं डिस्कस कर चुका हूँ N A H C O three. आपको सिर्फ केमिकल नेम कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the range of human hearing? अगर मैं आप सभी से क्वेश्चन करूं कि हम सभी मनुष्य जो हैं कितनी बिल्कुल धीरे से आवाज़ सुन सकते हैं और कितनी बिल्कुल ज़ोर से आवाज़ सुन सकते हैं, तो आप सभी का आंसर होना चाहिए सबसे कम आवाज़ होनी चाहिए बीस हर्ट्ज़ की और सबसे ज़्यादा आवाज़ होनी चाहिए बीस हज़ार हर्ट्ज़। अगर इससे ज़्यादा आवाज़ होगी हमें नहीं सुनाई देगी, अगर इससे कम आवाज़ होगी तो वो हमें नहीं सुनाई देगी। तो ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, इसको ध्यान से देखना। क्वेश्चन है, पानी का पीएच मान क्या है? What is the pH value of water? तो बहुत ईजी क्वेश्चन है और इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि सारे क्वेश्चंस मैं ही सोल्व करूंगा, तो आप आराम से वीडियो देखेंगे और आपको लगेगा सारे के सारे क्वेश्चंस आपको आते हैं। तो कमेंट बॉक्स में आप बताइए, कमेंट करके बताइए पानी का पीएच मान क्या है। बहुत ईजी क्वेश्चन है। पानी ना तो बेस होता है ना ही एसिड होता है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि पीएच वैल्यू क्या है वाटर की।
क्वेश्चन है when did the first man step on moon, मतलब चंद्रमा पर सबसे पहला कदम जो है मनुष्य ने कब रखा? तो मिशन अपोलो था नासा का, 1969 में ऐसा हुआ था। तो डी ऑप्शन सही है। यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। कमेंट करके बताना कि जो पहला व्यक्ति था जिसने चाँद पर कदम रखा था उन्नीस सौ उनहत्तर में, उसका नाम क्या था? कई बार नाम भी उसका पूछा जाता है व्यक्ति का। बहुत ईजी क्वेश्चन है। What is the natural satellite of earth, यानी कि पृथ्वी जो है उसकी प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो वो है चंद्रमा, मून। तो इसका बी ऑप्शन सही है। What is the speed of sunlight, अगर पृथ्वी पर सूर्य का प्रकाश आता है, आठ मिनट्स के आसपास टाइम लगता है, तो किस स्पीड से वो आती होगी जो सूर्य की किरणें हैं? Three into ten raise power five kilometre per second. तो ए ऑप्शन सही है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद करना। और ये क्वेश्चन याद करना इतना भी ईजी नहीं है, तो जितना रिवाइज़ करोगे उतना ही आपके लिए फ़ायदा रहेगा। क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो राम कृष्ण थे उनके जो शिष्य थे विवेकानंद, उनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो ए ऑप्शन सही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई? इंडियन नेशनल कांग्रेस तो अठारह में ए ओ ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ से क्वेश्चंस कई बार आते हैं। और ए ओ ह्यूम के साथ कौन थे, फर्स्ट सेशन जो था उसकी अध्यक्षता किसने करी, कौन सा सेशन कहाँ पे हुआ, ऐसे क्वेश्चंस बनते बनते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है। तो इसको एक बार ज़रूर पढ़ के जाइए, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बी ऑप्शन इसका सही है। इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है इसकी स्थापना हुई थी अठारह में। इन सारी फसलों को ध्यान से देखो, गेहूँ है, चावल है, सोयाबीन है, मक्का है। क्वेश्चन है कि रबी फसल कौन सी है? रबी फसल जो है बेसिकली जो सर्दियाँ होती हैं उनमें इनकी खेती की जाती है। तो सर्दियों में होने वाली फसलें कौन सी हैं? तो आप सभी को पता है गेहूँ है। बाकी चावल, सोयाबीन, मक्का ये रबी की फसलें नहीं हैं, खरीफ की फसलें हैं। तो ये ऑप्शन सही है। फसलों को पढ़ के जाओ, कौन सी खरीफ है कौन सी रबी। क्वेश्चन है which country have the common border with Uttarakhand. Uttarakhand जो है इसके बिल्कुल वेस्ट साइड है, यूपी जो है ये साउथ साइड है, बिहार भी साउथ साइड है, वेस्ट बंगाल जो है ये थोड़ा ईस्ट की तरफ है और सिक्किम भी बिल्कुल ईस्ट की तरफ है। तो ये कंट्री कौन सी है? तो ये है नेपाल। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है among the following black soil is majority majorly found in. तो काली मिट्टी जो है इसको रेगूर मिट्टी भी बोलते हैं। तो ये बेसिकली गुजरात, महाराष्ट्र उस साइड होती है। तो ऑप्शंस में सिर्फ गुजरात है, तो बी ऑप्शन सही होगा।
नर्मदा रिवर जो है ये किस तरफ गिरती है? दो ही तरफे हैं, एक दोस्तों अरब सागर है और एक जो है बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी है। तो जो नर्मदा है वो बिल्कुल फास्ट तरीके से बहती है और अरेबियन सी जो है अरब सागर उस तरफ गिरती है जाके। बाकी गंगा, ब्रह्मपुत्र वगैरह ये नदियाँ बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं। तो सही आंसर अरेबियन सी ही होगा। क्वेश्चन है, चींटी के डंक में कौन शामिल होता है? Which acid is present in the sting of ant? तो ये फॉर्मिक एसिड होता है, फॉर्मिक अम्ल होता है। तो ये ऑप्शन सही है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और विश्व पृथ्वी दिवस जो है ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, दिवस सारे इंपॉर्टेंट हैं, करंट अफेयर्स को जरूर फॉलो करो। क्वेश्चन है, दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो दक्षिण गंगोत्री जो है ये अंटार्कटिका में एक शोध केंद्र है, तो इसका डी ऑप्शन सही है। टोडरमल किसके राज राजस्व मंत्री थे? तो टोडरमल अकबर के राजस्व मंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, तो अकबर सही होगा। ओणम फेस्टिवल या फिर ओणम उत्सव जो है, त्यौहार जो है, ये कहाँ पे मनाया जाता है? तो केरल में। और पोंगल जो है ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। ये सारे के सारे उत्सव या फिर त्यौहार जो है बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, इनको अच्छे से देखना। केरल का ओणम फेस्टिवल काफ़ी फेमस है। When did Vasco da Gama reach India? Vasco da Gama जो है ये चौदह सौ अट्ठानवे में आया था, पुर्तगाली था ये, इसी ने दोस्तों भारत की खोज की थी। In which city is Golden Temple located? Harmandir Sahib Amritsar में है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। स्वर्ण मंदिर इसे बोलते हैं। Which instrument use to generate electricity? विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? तो उसको जनरेटर बोलते हैं, तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का मान डैश मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, तो ये 9.8 है। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी बार पूछा गया है, तो ए ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन है, जंतर मंतर कहाँ पे है? जंतर मंतर तीन है बेसिकली बहुत फेमस, दिल्ली का, जयपुर का और उज्जैन का। ऑल ऑफ अबव सही आंसर होगा। मस्तिष्क उत्तरदायी है, ब्रेन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, तो ब्रेन जो है रिस्पॉन्सिबल है थिंकिंग के लिए भी, हार्ट बीट के लिए भी, बॉडी बैलेंस के लिए भी। ऑल ऑफ the above बिल्कुल सही होगा। तो हमने बेसिकली उन्हीं क्वेश्चंस को डिस्कस किया, HPBOSE बार बार जिन्हें पूछता है। तो और भी काफ़ी ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेरी हो आपकी तो आप मैसेज कर सकते हैं nine eight one six four zero one seven six seven. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।